तो यहाँ पे हम थर्ड नंबर का प्रॉब्लम देखेंगे। थर्ड नंबर का प्रॉब्लम क्या है हमारा, two y square plus twenty seven y plus thirteen equal to zero. अब हम इसको क्या करेंगे, ये नंबर्स मतलब ये कौन सा नंबर, ये वाला नंबर्स और ये वाला नंबर, इसको क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे कितना है प्लस थर्टीन इंटू ये कौन कितना नंबर है टू, इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बन जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा ट्वेंटी सिक्स, मतलब प्लस ट्वेंटी सिक्स बचेगा, बनेगा। इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स हो गया। अभी ट्वेंटी सिक्स के हम ऐसे फैक्टर करेंगे जिस फैक्टर के एडिशन या सब्ट्रैक्शन हमें कौन सा नंबर आना चाहिए, ये वाला नंबर आना चाहिए। तो ट्वेंटी सिक्स के कौन से फैक्टर रहेंगे, तो ट्वेंटी सिक्स वन जा ट्वेंटी सिक्स, ये हो गया। अभी ट्वेंटी सिक्स प्लस वन कितना होता है, ट्वेंटी सेवन होता है। अब साइन देखेंगे, यहाँ पे कौन सा साइन है, प्लस है, तो इनमें से बड़ा नंबर जो रहता है इसका साइन ये वाला रहता है, तो यहाँ पे ये प्लस होगा तो ये भी प्लस होगा, इस तरह से। यहाँ पे कौन सा वेरिएबल यूज किया है, वाई, तो यहाँ पे भी मैं वाई लिख देता हूँ और यहाँ पे भी वाई लिख देता हूँ। तो हमारे दो फैक्टर कौन से हो गए, एक हो गया प्लस ट्वेंटी सिक्स वाई और सेकंड हो गया हमारा प्लस वन वाई, ये दो फैक्टर हो गए। अब इसके जगह पर ये दो फैक्टर को लिखेंगे। चलो हम किस तरह से लिखते हैं, यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको, ये बन जाएगा ट्वाइस वाई स्क्वायर प्लस ये कितना बन जाएगा यहाँ पे, तो twenty six y plus one y plus thirteen equal to zero, इस तरह से हो गया। तो ये हो गया, इस तरह से इस दो दो का ग्रुप में कन्वर्ट कर दीजिए, इस तरह से हमारा ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखेंगे यहाँ से क्या कॉमन निकल, यहाँ पे, यहाँ पे टू है और ट्वेंटी सिक्स में भी टू है, टू इंटू थर्टीन होता है। यहाँ पे भी वाई है, यहाँ पे भी वाई, चलो हम यहाँ पे तो टू वाई यहाँ से कॉमन निकाल लेते तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे दो निकल गए, वाई भी निकल गया तो यहाँ पे बचेगा वाई बचेगा। यहाँ पे, यहाँ पे साइन कौन सा है, प्लस, तो प्लस कर दे। अभी ट्वेंटी सिक्स में क्या है, तो ट्वेंटी सिक्स का मतलब क्या होता है, टू इंटू थर्टीन होता है, मतलब दो निकल गए तो यहाँ पे कितने बचे, थर्टीन बचे, और वाई यहाँ से निकल गया तो इतना हो गया। अब यहाँ पे साइन कौन सा है, प्लस है तो यहाँ पे प्लस लिख दीजिए। अभी देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी वन है, क्योंकि थर्टीन में कितना है, thirteen plus thirteen into one मतलब वन हो गया, तो यहाँ पे वन कॉमन निकाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, अब ये डाउट नहीं मत पूछिएगा कितना लिखेंगे। यहाँ पे क्या लिखते हैं हम, ये वाला जो अंडर रूट में होता है यही डब्बा हम यहीं पे लिखते हैं, मतलब y प्लस थर्टीन यहाँ पे लिख देते हैं, सॉरी यहाँ पे क्या लिख देते हैं हम, y प्लस थर्टीन हमने यहाँ पे लिख दिया। अब देख लीजिए यहाँ से हमने ये कॉमन निकाल दिया और यहाँ से हमने वन कॉमन निकाल दिया। अब क्या करेंगे, ये दो डब्बे में से ये एक डब्बा ये हो गया और ये डब्बा, दोनों डब्बे कैसे सेम सेम है, तो दोनों डब्बे में से हमें एक डब्बा लिखना है, ओनली एक ही डब्बे को हम यहाँ पे लिखेंगे, तो y प्लस थर्टीन हमने यहाँ पे लिख दिया। सेकंड क्या करेंगे हम यहाँ पे, अभी जो नंबर्स यहाँ पे बचा हुआ है, ये नंबर यहाँ पे बचा हुआ है और ये नंबर यहाँ पे बचा हुआ, मतलब इस ब्रैकेट के बाहर जो बचा हुआ है हम सेकंड ब्रैकेट में यहाँ पे लिखेंगे। तो कितना बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा ट्वाइस वाई Plus one equal to zero, इस तरह से होगा। हमने क्या किया, फर्स्ट जो ब्रैकेट आया हमारा, जो पहला ब्रैकेट आया वो क्या था, दोनों ब्रैकेट में से जो कॉमन निकाला हमने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे क्या लिखा हमने सेकंड ब्रैकेट में, इस ब्रैकेट के बाहर ये जो नंबर्स है ये लिखा, और इस ब्रैकेट के बाहर ये नंबर्स है हमने ये लिख दिया सेकंड ब्रैकेट में, इक्वल टू जीरो कर दिया। अब क्या करेंगे, ये वाला ब्रैकेट इक्वल टू जीरो और ये वाला ब्रैकेट इक्वल टू जीरो हम यहाँ पे लिख देते तो क्या हो जाएगा ये, तो y plus thirteen equal to zero एक हो गया, और आर में लिख देते हैं डायरेक्ट इस तरह से लिखते हैं तो यह बन जाएगा ट्वाइस वाई, मतलब ये वाला bracket plus one equal to zero, इस तरह से हो गया। अभी इसको सॉल्व करते हैं, किस तरह सॉल्व करेंगे, ये बन जाएगा y इक्वल टू, यहाँ पे देखो प्लस है, यहाँ पे क्या होगा इस साइड में नेगेटिव होगा, तो ये बन जाएगा माइनस थर्टीन, तो ये हमारा फर्स्ट आंसर हो गया, फर्स्ट सोल्यूशन हो गया। यहाँ पे कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको हम यहाँ पे लेके जाते तो बन जाएगा ट्वाइस वाई इक्वल टू, ये प्लस है तो क्या बन जाएगा माइनस वन बन जाएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा y equal to minus one upon two, तो यह हमारा सेकंड हो गया। इसका सोल्यूशन सेट क्या लिखेंगे हम, इसका सोल्यूशन सेट लिखेंगे हम यहाँ पे solution, solution set, solution set क्या आएगा हमारा, यहाँ पे आएगा solution set minus thirteen, minus thirteen, और दूसरा कौन सा है minus one upon two, minus one upon two. तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन सेट। इसे आप दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, कैसे, roots, roots are, roots of the given equation, roots of the given, roots are इतना भी सफिशिएंट है, तो क्या होगा इतना हमारा माइनस थर्टीन और सेकंड कौन सा है and minus one upon two, तो इतना हमारा आंसर हो गया। आप चाहे तो इस तरह से लिखिए, सॉल्यूशन सेट नाम लिखिए चलेगा, या आप रूट्स आर इतना भी लिख दिया फिर भी चलेगा।